गुजरात में चुनाव को लेकर बीजेपी का धुआंधार प्रचार जारी है। प्रधानमंत्री मोदी एक तरह से पूरे बीजेपी के इस प्रचार अभियान की अगुवाई कर रहे हैं। कल सूरत में प्रधानमंत्री मोदी ने 27 किलोमीटर लंबा रोड शो किया। इस रोड शो में उमड़ी भीड़ से साफ नजर आया कि पीएम मोदी का जादू बरकरार है। आज भी प्रधानमंत्री मोदी चार रैली करने वाले हैं। बीजेपी के अलावा Congress और आम आदमी पार्टी के नेता भी गुजरात में ही डेरा डाले हुए हैं। सूरत में आज kejriwal की रैली है। Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे गुजरात में लगातार जनसभाएं कर रहे हैं। गुजरात में तूफानी प्रचार देखने को मिल रहा है, चाहे बीजेपी हो, आम आदमी पार्टी हो, चाहे Congress हो, ताबड़तोड़ रैलियां, रोड शो, जनसभाएं चल रहे हैं, जनता से संवाद किया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पालीतान, भावनगर में, जामनगर में, अंजार में, राजकोट में प्रचार और उनकी सभाएं देखने को मिलेंगी। और वहीं अगर हम अरविंद kejriwal करें तो उनकी सूरत में चार सभाएं हैं। अमित शाह की मेहसाणा, सावली, अरवल्ली में, अहमदाबाद में रैली है। तो मल्लिकार्जुन खड़गे की सभाएं अहमदाबाद, मेहसाणा और जो है अहमदाबाद में उनकी सभाएं होने वाली हैं। तो गुजरात चुनाव में प्रधानमंत्री मोदी ने Congress पर आतंकवाद को लेकर कड़ा प्रहार किया है। प्रधानमंत्री मोदी ने आरोप लगाया कि Congress अब भी तुष्टीकरण की राजनीति कर रही है।
आप याद करिए, दिल्ली में जब बाटला हाउस एनकाउंटर हुआ तो Congress के नेता आतंकियों के समर्थन में रोने लगे, रोने। Congress आतंकवाद को भी वोट बैंक की नजर से देखती है, तुष्टीकरण की दृष्टि से देखती है। यहां हम गुजरात में आतंकियों को पकड़ते थे, उन पर कार्रवाई करते थे, लेकिन साथियों, कोई भूल नहीं सकता कि कैसे तब दिल्ली में बैठी Congress सरकार आतंकियों को छुड़ाने में अपनी पूरी ताकत लगा देती थी। हम कहते रहे कि आतंक को टारगेट करो, लेकिन Congress की सरकार आतंक को नहीं, मोदी को टारगेट करने में लगी रही। सिर्फ Congress ही नहीं है, अब तो ऐसी भांति भांति के दल पैदा हुए हैं। ये दल भी शॉर्टकट की राजनीति में यकीन करते हैं। उनको तो सत्ता की भूख भी जरा तेज है, वो वोट बैंक की राजनीति करने पर उतारू हैं, एपीजमेंट, तुष्टिकरण के पॉलिटिक्स में इंटरेस्टेड हैं। भयंकर से भयंकर आतंकी घटना के बावजूद भी ये तुष्टीकरण की राजनीति करने वाले सारे दल, उनके मुंह पे ताला लग जाता है, चुप्पी साध लेते हैं। इतना ही नहीं, जब कोर्ट के अंदर मामले चलते हैं तो पिछले दरवाजे से उन्हीं से मिले हुए लोग आतंकवादियों की पैरवी करने के लिए कोर्ट के दरवाजे तक पहुंच जाते हैं।
जमकर हमलावर है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Congress पर और आतंकवाद के जरिए आतंकवाद में भी तुष्टिकरण करते हैं, पिछले दरवाजे से उनको मदद करती है। तो प्रधानमंत्री के ये आरोप, Congress की नीति तुष्टिकरण वाली है, आतंक पर Congress की राजनीति बदली ही नहीं है, जो राजनीति वो करती आ रही है वही राजनीति कर रहे हैं। तो गुजरात के चुनाव में आतंकवाद का मुद्दा, Congress को वोट बैंक के नाराज होने का डर है, ये प्रधानमंत्री मोदी के आरोप। कहा Congress के लिए आतंक कामयाबी पाने का एक शॉर्टकट है। बाटला हाउस मुठभेड़ में Congress की हकीकत सबके सामने आई, वो हकीकत Congress की दिखी और बाटला हाउस मुठभेड़ में जो सच्चाई है वो सामने आई।